हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Gs Planet के अंदर। ठीक है सर, आज हम बात करेंगे आप लोगों के सामने most important question of science sir, जो 50 क्वेश्चन है, जो 50 क्वेश्चन है सर, आज डिस्कस करने वाले हैं। प्यारे बच्चों, जल्दी से आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। पहले की वीडियो को आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हो, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो ताकि हमारा और आपका दोनों का चैनल बहुत आगे बढ़े और अच्छे से अच्छे बच्चे जुड़े जो पढ़ने वाले हैं, जो ऑफिसर डायरेक्ट सेलेक्ट होंगे सर मेहनत करके। आई बात समझ में? आज जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे सर, जो तीनों के होंगे सब्जेक्ट के, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के, इस चैनल पर आपको कुछ भी नहीं रटाया जाता है सर, हर पर्सन को अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है विद एग्जाम्पल। और अगर आपको फिर भी कुछ समझ में नहीं आता तो आप हमारे इसी contact number, WhatsApp contact number पर मैसेज करके अपनी समस्या का समाधान करवा सकते हो। सर जो क्वेश्चन हैं, क्विज है सर आपकी, ये रेगुलर चल रही है सर। आज की जो क्विज है सर, 25 नंबर की क्विज है, इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है सर, 50 क्वेश्चन का, जो पीछे के एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं सर आपके। और इसके अलावा सर अभी तक जो बच्चे लाइव नहीं जुड़े हैं, जल्दी से लाइव जुड़ जाएं। गुड इवनिंग बेटा, good evening, good evening, very good evening to all of you. जल्दी से शेयर कर दीजिएगा। आज की जो टेस्ट सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, स्टार्ट करते हैं। सोल्जर किस धातु का मिश्रण है भाई आपके? जो सोल्जर होता है वो किस धातु का मिश्रण होता है? टिन और लेड का, टिन और जिंक का, जिंक और लेड का, या कॉपर और जिंक का? तो सोल्डर किस धातु, किस धातु का मिश्रण है भाई, जल्दी से बता दीजिएगा। तो सर जो सोल्जर होता है वो किस धातु का मिश्रण होता है सर आप लोगों के सामने? तो सर टिन और लेड का मिश्रण कौन होता है सर आपके? सोल्जर होता है। आई बात समझना, जिसको हम टाका भी बोलते हैं, करवाया हुआ आप लोगों को। अगला सेकंड नंबर का क्वेश्चन क्या है सर आपके? केरोसिन लैंप में चिमनी के नीचे छिद्र होते हैं, जिससे भाई आपको पता होगा केरोसिन लैंप होता है, हम पहले घरों में के अंदर यूज लेते थे, तो उसके नीचे कभी में यहाँ छेद मिलता है, कभी में कहाँ छेद मिलता है। उसके नीचे वो छेद होने का कारण क्या होता है कि वे धुआं निकलने के लिए रास्ता देते हैं, तने को नीचे से देख सके, ऑक्सीजन की सप्लाई बना रहता है, उत्पन्न हुई गर्मी दूर हो सके। तो सर किस कारण से केरोसिन लैंप में चिमनी के नीचे छिद्र होता है? तो सर वो क्या कर सकें, ऑक्सीजन की सप्लाई बनाए रखें, क्योंकि ऑक्सीजन प्यारे बच्चों आप लोगों को अच्छे से पता होगा जलने में मदद करती है। किसी चीज़ को जलाना हो तो सर हेल्प कौन करेगी बेटा? ऑक्सीजन हेल्प करती है। जलने में मदद करती है कौन सर आपके? ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन के सामने क्या है सर? मानव शरीर का साधारण तापमान होता है भाई, सामान्य मनुष्य का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? चालीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस, छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस, अट्ठानवे पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस, बयासी पॉइंट चार फ़ारेनहाइट। तो सामान्य मनुष्य की जो शरीर का नॉर्मल टेम्परेचर होता है प्यारे बच्चों, आपको तो एक चीज़ रट रखी है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, लेकिन वो लगभग होता है और एक्चुअली में जो होता है वो कितना होता है? छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस। करेक्ट जो आपका जाएगा आंसर ये, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है सर, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन क्या है सर आपके सामने?
कि रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, vitamin D, vitamin A, vitamin C, vitamin K. तो ब्लड क्लोटिंग में कौन सा विटामिन हेल्प करता है प्यारे बच्चों, जल्दी से बता दीजिएगा, which vitamin help in blood clotting. तो जल्दी से बताओ कि सर कौन सा विटामिन ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है। तो आप लोगों को अच्छे से पता है कि सर जो विटामिन के होता है वो रक्त का थक्का जमाने में क्या करता है सर, हेल्प करता है। आई बात समझ में आप लोगों को कि सर जो विटामिन के होता है वो रक्त का थक्का जमाने में क्या करता है सर, आपके हेल्प करता है। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है सर, क्या है सर फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा सर। देखो सर क्या है, एक अनिषेचित मानव अंडे में सामान्यतः होता है एक एक्स क्रोमोसोम, एक वाई क्रोमोसोम, एक एक्स और एक वाई क्रोमोसोम या दो एक्स क्रोमोसोम। मैंने कहा एक इनफर्टाइल एग है, मैंने कहा क्या है सर, एक इनफर्टाइल एग है। अब इस एग में नंबर ऑफ एक्स क्रोमोसोम कितने होने चाहिए सर, आपके दो होने चाहिए। तो दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं। और ये तो फीमेल के अंदर, एक अनिषेचित शुक्राणु की अगर बात कर लें तो सर शुक्राणु के अंदर, स्पर्म के अंदर दो होंगे, वो कौन कौन सी चीज़ होती है, एक एक्स और ये वाई। तो यहाँ पुरुष की बात होती तो एक्स और वाई, और महिलाओं की बात हो रही तो दो X chromosome. Question number six आपकी स्क्रीन के सामने आपकी नज़र से नज़र मिलाते हुए, दिल से दिल के तार जोड़ते हुए क्या है सर, निम्नलिखित में से किस वर्ग में सभी में सभी तीन पदार्थों प्रोटीन का तत्व प्रचुर मात्रा मिलता है? इन सभी के अंदर से कौन से ऐसे पदार्थ हैं जिनके अंदर सर प्रोटीन की मात्रा काफ़ी हाई पाई जाती है, जैसे दूध, आम, गाजर, अंडा, मटर, मछली, सोयाबीन, चना, मक्का, सेब, दही, मांस। तो सर किसके अंदर जो तीनों पदार्थों में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मिलता है प्यारे बच्चों, जल्दी से आंसर दे दीजिएगा। तो सर अंडा, मटर और जो मछली होती है, इन तीनों का जो जोड़ा होता है इनमें वैसे एक्चुअली में वैसे मिलता है। इनसे भी अगर मैं बात करूं तो सर आपके जो सबसे ज़्यादा मेजरली जो यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है वो कौन सा जाएगा सर, आपकी सोयाबीन, फिर जाएगा सर चना, मक्का, ठीक है, दूध, गाजर, आम में मिलता है, इनमें मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा priority, more priority six question की क्या जाएगी सर आप लोगों के सामने, सोयाबीन, चना, मक्का, इनके अंदर क्या मिलता है, काफ़ी मात्रा में क्या मिलता है सर, प्रोटीन मिलता है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ क्या है सर आप लोगों के सामने, निम्नलिखित में से कौन सा अमीनो अम्ल मानव पोषण के लिए अर्ध अनिवार्य माना जाता है? भाई यहाँ पर कौन सा ऐसा अमीनो अम्ल जो मानव के पोषण के लिए अर्ध अनिवार्य माना जाता है? वैलिन, हिस्टिडीन या मैथाइनिन या ल्यूसिन। जल्दी से बता दीजिएगा कि कौन सा अमीनो अम्ल मानव पोषण के लिए अनिवार्य माना जाता है। सेवन्थ नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर हिस्टाडीन जो होता है वो अनिवार्य माना जाता है। आई बात समझ में, मानव के पोषण के लिए।
क्वेश्चन नंबर एट्थ, कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट का मान है। भाई कंप्यूटर के जो विज्ञान है उसमें एक किलोबाइट का मान कितना होता है? क्वेश्चन नंबर एट्थ का बता दीजिएगा आप लोग आंसर। कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट का मान है एक हज़ार बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट, सौ बाइट या आठ बाइट। जल्दी से बता दीजिएगा कि कंप्यूटर विज्ञान में एक किलोबाइट का मान कितना होता है। तो एक किलोबाइट का मान कितना होता है प्यारे बच्चों? अरे बोलो, एक हज़ार चौबीस बाइट। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, देखो सर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। कहाँ गया ये नाइन्थ नंबर का, वायुयान का आविष्कार किसने किया था? भाई वायुयान की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? ऑरविल और William Wright, Henry Ford, Boeing या फिर कॉल बेंच। जल्दी से बता दीजिएगा नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन का आंसर कि वायुयान की डिस्कवरी किसने की थी। तो आपने पता होगा, नाम सुना होगा राइट बंधु का। तो कौन कौन थे सर आपके? ऑरविल व विलियम राइट नाम के दो वैज्ञानिक थे सर, जिन्होंने सर किसकी खोज की थी? जिन्होंने सर आपके वायुयान की खोज की थी। तो याद रख लेना सर, वायुयान की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे आपके? ऑरविल व विलियम राइट थे सर आपके। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेंथ आपकी स्क्रीन के सामने। प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसने किया था? भाई प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करने वाले वैज्ञानिक कौन थे सर आप लोगों के सामने? सैमुअल कोहेन, जॉन ग्रेटनबर्ग या पर्सी एल स्पेंसर या फिर ग्राम बेल। तो बता दो प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम था सर? जल्दी से बता दो टेंथ नंबर के क्वेश्चन का आंसर। तो सर जॉन गेटनबर्ग नाम का एक वैज्ञानिक था, जॉन गेटनबर्ग नाम का एक वैज्ञानिक था सर, जिसने सर किसकी खोज की थी? प्रिंटिंग प्रेस की। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ आपकी स्क्रीन के सामने क्या है? पृथ्वी पर पड़ने वाले वायुमंडलीय दाब का कारण क्या होता है? पृथ्वी पर पड़ने वाले वायुमंडलीय दाब का कारण क्या होता है सर? जल्दी से बता दीजिएगा। आंसर नहीं आ रहा आप लोगों का। पृथ्वी का घूर्णन, पृथ्वी का परिक्रमण, गुरुत्वाकर्षण का गुरुत्वाकर्षण बल या फिर पृथ्वी का असर तापन। जल्दी से बता दीजिएगा पृथ्वी पर पड़ने वाले वायुमंडलीय दाब का कारण क्या होता है बेटा? आपको पता होगा, मैंने अच्छे से करवाया है। पृथ्वी का जो घूर्णन होता है वो होता है या गुरुत्वाकर्षण होता है, क्या होता है सर? जल्दी से बता दीजिएगा। तो सर क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। ठीक है, यू आर राइट डियर, बिल्कुल। अब आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। क्या है सर ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन, बारहवें नंबर का क्वेश्चन, इनमें से किसकी खेती में काट छट अनिवार्य अंग होता है भाई आपके? काटना छाटना अब अनिवार्य अंग होता है किसकी खेती में? रबड़ की में, तंबाकू में, काफ़ी में या फिर चाय में? प्यारे बच्चों जल्दी से आंसर दे दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। तो यहाँ पर किसकी खेती में काट छाट अनिवार्य होता है? बारहवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर यहाँ जो चाय की जो खेती होती है, चाय की जो खेती होती है उसमें काट छाट क्या होता है बेटा? अनिवार्य होता है। अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर का क्या है सर?
वाणिज्य नाइट्रिक अम्ल रंगदार होता है क्योंकि इसमें मिला होता है क्या? Oxygen, nitrous oxide, nitrogen dioxide, रंगीन अपद्रव्य। जल्दी से बता दीजिएगा कि जो वाणिज्य नाइट्रिक अम्ल रंगदार होता है उसके में क्या चीज़ मिली होती है? ऑक्सीजन, नाइट्रस ऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या रंगीन उपद्रव्य। थर्टी नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा चुपचाप फटाफट से। तो सर क्या मिला होता है? नाइट्रोजन डाइऑक्साइड मिला होता है नाइट्रिक अम्ल जो रंगदार होता है उसमें, इसके पीछे ये कारण होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है प्यारे बच्चों? अधिक नाइट्रोजन वाला उर्वरक है भाई, अधिक नाइट्रोजन वाला उर्वरक है क्या? Urea, ammonium sulphate, ammonium nitrate, calcium citrate. तो जल्दी से बता दीजिएगा फोर्टीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर कि अधिक नाइट्रोजन वाला उर्वरक क्या है? यूरिया है, अमोनियम सल्फेट है, अमोनियम नाइट्रेट है या कैल्शियम साइट्रेट है? तो जल्दी से बता दीजिएगा। तो अधिक नाइट्रोजन वाला जो उर्वरक होता है प्यारे बच्चों वो कौन सा होता है सर? आप लोगों को पता होना चाहिए, यूरिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है? किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा की कितनी मात्रा आवश्यक है? भाई किसी मनुष्य को अगर जिंदा रहना है तो उसको सर स्वच्छ हवा की मात्रा कितनी चाहिए? एक हज़ार घन फुट वायु में प्रत्येक बीस मिनट में, ठीक है, या एक हज़ार घन फुट वायु प्रत्येक बीस सेकंड में, एक हज़ार घन फुट वायु प्रत्येक दस मिनट में, एक हज़ार घन फुट वायु प्रत्येक दस सेकंड में। तो जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, फिफ्टीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर यहाँ पर। तो एक हज़ार घन फुट वायु प्रत्येक बीस सेकंड में चाहिए सर उसको। आई बात समझ में? अगर उसको सही ढंग से स्वस्थ हवा लेनी हो तो, ज़्यादा दे दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक सहत चक्रिका कॉम्पैक्ट डिस्क, जिस सीडी की जो फुल फॉर्म होती है सहती चक्रिका जिसको हम बोलते हैं कई बार, दत्त सामग्री भंडारण की कौन सी प्रणाली है भाई आपके? भंडारण की कौन सी प्रणाली है? चुंबकीय है, प्रकाशीय है, विद्युतीय है या विद्युत यांत्रिकी? लाइट वाले चैप्टर में मैं करवाऊंगा, ऑफलाइन क्लासेज में बच्चों को करवा रखा है तो वो बच्चे तो गलत ना दीजिएगा कि सर एक सहत चक्रिका कॉम्पैक्ट डिस्क दत्त सामग्री का भंडारण कौन सी प्रणाली है? चुंबकीय है, प्रकाशीय है या विद्युतीय है या विद्युत यांत्रिकी? तो सर ये कौन सी है सर आपके? प्रकाशीय है। आई बात समझ में? सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर? किसी द्रव के पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन का कारण क्या होता है? कि सरफेस टेंशन के पीछे क्या रीजन होता है? अणुओं के मध्य आसंजनशील बल, एडवर्स फोर्स आपके, ठीक है, एडिसिव फोर्स है बेटा ये, आसंजक बल होना चाहिए आपके। देखो थोड़ा सा करेक्शन कर रखा है, आसंजक बल जिसको हम एडिसिव फोर्स बोलते हैं, अणुओं के मध्य ससंजक बल बोले तो कोहेसिव फोर्स, अणुओं के मध्य आकर्षण बल बोले तो सर आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स, और अणुओं के मध्य विद्युत बल बोले तो इलेक्ट्रिकल फोर्स। तो जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन का आंसर मुझे मिल जाना चाहिए। क्या sir? The attraction force between same molecules is known as the cohesive force, मतलब दो समान अणुओं के मध्य लगने वाला जो बल होता है वो क्या कहलाता है? ससंजक बल। तो उसके पीछे पृष्ठ तनाव का कारण होता है। आई बात समझ में? अगला क्वेश्चन, बहुत अच्छा, थोड़ा बड़ा क्या है सर, अच्छे से समझिएगा इस क्वेश्चन को पूरा का पूरा। क्या क्वेश्चन दे रखा आप लोगों के सामने, स्क्रीन के सामने देखिएगा कि सर एक गोलाकार तस्तरी, एक घन और एक गोला सभी एक ही पदार्थ के बने हुए हैं, ठीक है। एक गोलाकार तस्तरी, एक घन आपके, ठीक है, मैंने कहा सर एक घन दिख रहा होगा, समझ पा रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ, और एक गोला सभी एक ही पदार्थ के बने हुए और उनका द्रव्यमान भी क्या है सर, मास भी क्या है, एक समान है। उन्हें 300 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करके एक कमरे में छोड़ दिया जाता है। इन सभी को सर क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है 300 डिग्री सेल्सियस पर। आई बात समझ में। और इनमें से सबसे धीमी गति में कौन सा ठंडा होगा, गोलाकार तस्तरी, घन, गोला, सब एक बराबर गति से ठंडे होंगे। तो सर 18 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो गोलाकार जो तस्तरी होगा वो क्या होगा, सबसे धीमी गति से क्या होगा बेटा, ठंडा होगा। जो जितना ज़्यादा फैला हुआ होगा ना वो उतना ही जल्दी क्या होगा, धीमा ठंडा होगा। यहाँ पर सर आपके आंसर क्या जाएगा, गोलाकार तस्तरी, 18 नंबर का क्वेश्चन का आंसर। यहाँ पर 19 नंबर का क्वेश्चन क्या है, हमें जीवन देने वाली ऑक्सीजन कहाँ से आती है भाई, कहाँ से आएगी, आपको जीवन दे रही है जो ऑक्सीजन वो कहाँ से आती है, कार्बन डाइऑक्साइड से, भूमि से अवशोषित कार्बोनेट से, धातुओं के ऑक्साइड से या जल से, या आप लोग पैदा करते हो। जल्दी से बता दो सर। क्वेश्चन नंबर 19, प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 19 का कहाँ से आएगी सर, जब एच टू ओ टूटता है किसके अंदर सर, आपके प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के अंदर, तो पेड़ पौधे क्या छोड़ते हैं सर आपकी ऑक्सीजन, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाओ प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 20 क्या है सर आपके सामने, रिस्प्रिन का प्रयोग होता है भाई, रिस्प्रिन का प्रयोग होता है, एस्प्रिन होगा शायद यहाँ, एस्प्रिन का प्रयोग, एस्प्रिन होना चाहिए भाई आपके, इसने करेक्शन कर दिया। एस्प्रिन का प्रयोग कब करते हो आप, उच्च रक्तचाप को कम करने के लिए, कम रक्तचाप को बढ़ाने के लिए, दर्द कम करने के लिए या आर्थराइटिस की चिकित्सा में। तो जल्दी से 20 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा कि सर एस्प्रिन का प्रयोग कब करते हो आप लोग। तो एस्प्रिन का प्रयोग हम कब करते हैं, जो हाई ब्लड प्रेशर होता है उसको कम करने के लिए आपकी, आई बात समझ में, और या दर्द कम करने के लिए भी कई बार, लेकिन मेनली जो हाई ब्लड प्रेशर होता है उसके लिए भी यूज़ लेते हैं आप लोग, उसको कम करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 21, एलिसा परीक्षण द्वारा किसका निदान करते हैं भाई, एलिसा परीक्षण जो होता है उसके द्वारा किसका निर्धारण करते हैं, किसका निदान करते हैं, पोलियो वायरस या एड्स के प्रतिरक्षियों का, या फिर ये सर देखो एलाइजा एक टेस्ट होता है, इसलिए ज़्यादातर इंग्लिश मीडियम में मुझे लगता है टाइप करवाने पड़ेंगे और हिंदी मीडियम को वैसे पढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि इंग्लिश के ही क्वेश्चन ज़्यादा करेक्ट कर पाओगे आप लोग। टीबी के कीटाणुओं का या कैंसर का, इक्कीसवें नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर ये किसका जांच करता है, एलाइजा, ठीक है, enzyme link sorbent assay test जो होता है वो एड्स के लिए होता है। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन के सामने क्या है सर, बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों का बराबर प्रयोग क्यों अत्यधिक अवांछनीय है? मतलब बहुत अधिक चीज़, बहुत अधिक पकाना किसी को और खाद्य तेलों का बराबर प्रयोग अत्यधिक नुकसानदायक क्यों है? क्योंकि तेल के वाष्प से आंतरिक प्रदूषण हो सकता है, कैंसर जनित पदार्थ जैसे बेंजापाइसिन पैदा हो सकते हैं, भोजन का पोषक तत्व कम हो जाता है, तेल की हानि और बर्बादी होती है। जल्दी से बता दीजिएगा बाईसवें नंबर के क्वेश्चन का आंसर। तो भोजन का पोषक तत्व क्या हो जाता है बेटा? कम हो जाता है। भोजन का जो पोषक तत्व होता है वो क्या हो जाता है? कम हो जाता है, न्यूट्रिशन डिस्ट्रॉय हो जाते हैं सर आप लोगों के लिए। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग में ली जाती है? जो फल क्या होते हैं बेटा? कच्चे होते हैं, उनको पकाने के लिए कृत्रिम रूप से कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? एथिलीन, एसेटिलीन या फिर एथीन या फिर मीथेन। जल्दी से बता दीजिएगा तेईसवें नंबर के क्वेश्चन का आंसर। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो कच्चे फलों को फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए हम कौन सी गैस प्रयोग करते हैं? एथिलीन गैस प्रयोग में लेते हैं। Question number twenty four, optical fibre का प्रयोग कहाँ होता है? तो ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग कहाँ होता है? कैट स्कैन में, एक्स फोटो में, अल्ट्रासाउंड में, एंडोस्कोपी में। ठीक है, तो मैंने कहा सर ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग कहाँ होता है? कैट स्कैन में, एक्स फोटो में, अल्ट्रासाउंड में, एंडोस्कोपी में। ठीक है सर, ट्वेंटी फोर नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर ऑप्टिकल फाइबर प्रकाशीय तंतु का प्रयोग हम कहाँ करते हैं? एंडोस्कोपी। बोले तो सर आपके पेट वगैरह की जो जांच करने के लिए हम किसका यूज लेते हैं सर? हम लोग एंडोस्कोपी का। आई बात समझे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों का सबसे अधिक आवश्यकता होती है वो कौन से हैं सर आपके? सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों का सबसे अधिक आवश्यकता होती है वो कौन कौन से? सल्फर, फास्फोरस व सोडियम, नाइट्रोजन, पोटेशियम व फास्फोरस, फास्फोरस, सोडियम व नाइट्रोजन, कैल्शियम, फास्फोरस व पोटेशियम। तो जल्दी से बता दीजिएगा 25 नंबर के क्वेश्चन का आंसर। सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों का सबसे अधिक आवश्यकता होती है वो कौन-कौन से हैं सर आप लोगों के सामने? जल्दी से बता दीजिएगा। पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा प्यारे बच्चों। तो पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर? नाइट्रोजन, पोटेशियम व फास्फोरस। मेरे प्यारे बच्चों पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? नाइट्रोजन, पोटेशियम व फास्फोरस, इन तीन तत्वों का सबसे अधिक आवश्यकता होती है सामान्य उर्वरकों में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां हैं? भाई कितनी हड्डी पाई अपने शरीर में? 212, 206, 202, 200। तो ये क्वेश्चन के लिए आपको सोचना भी नहीं है क्योंकि आपको पता होता है कि सामान्य मनुष्य में नंबर ऑफ बोन्स कितनी होती है, टू जीरो सिक्स, दो सौ छः।
अगला क्वेश्चन क्या है? एक प्रौढ़ मानव में औसत की गिनती में हृदय स्पंदन की संख्या का परिसर कितना होगा? एक जो प्रौढ़ मानव होता है उसमें औसत की गिनती में हृदय स्पंदन की संख्या का परिसर कितना होगा? भाई जो हार्ट के धड़कने का नॉर्मल जो हार्ट बीट होगी वो कितनी होगी? सत्ताईसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो आप लोगों को बता रखा है कि बहत्तर पर मिनट तो धड़कता है किसका? पुरुषों का, मेल का, और अस्सी पर मिनट धड़कता है किसका सर? महिलाओं का। तो कितना होगा? इकहत्तर से अस्सी मिनट पर मिनट। आई बात समझे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या है सर? आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या है? भाई आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होगा? ग्लूकोज होगा, ग्लैक्टोज होगा, माल्टोज होगा या फिर आइसोमाल्टोज होगा? जल्दी से आंसर दे दीजिएगा ट्वेंटी एट नंबर के क्वेश्चन का कि सर आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होगा? ग्लूकोज होगा, ग्लैक्टोज होगा, माल्टोज होगा या फिर आइसोमाल्टोज होगा? जल्दी से बता दीजिएगा अट्ठाईसवें क्वेश्चन का आंसर प्यारे बच्चों। तो सर यहाँ पर क्या जाएगा? माल्टोज जाएगा। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर तो सर क्या है, ध्यान दीजिएगा। केंचुए के कितनी आँखें होती है? सर जो केंचुआ होता है उसकी कितनी आँखें होती हैं? एक, दो, बहुत या कोई आँख नहीं। भाई जो केंचुआ होता है उसकी कितनी आँख होती है? जल्दी से आंसर दे दीजिएगा ट्वेंटी नाइन नंबर के क्वेश्चन का कि सर केंचुए के कितनी आँख होती है प्यारे बच्चों। तो जल्दी से बताओ उनतीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा कि जो केंचुआ होता है उसकी कोई आँख ही नहीं होती है। अगला क्वेश्चन क्या है? एक्वे पंचर क्या है भाई? एक्वे पंचर क्या चीज़ होती है? हृदय का एक रोग है, ट्यूब और टायर की सफाई है, या सुइयों के माध्यम से उपचार है, या एक उपच संवर्धन है? जल्दी से बता दीजिएगा सर थर्टी नंबर के क्वेश्चन का आंसर क्या है सर आपके? एक्वा पंचर क्या चीज़ होती है? अरे प्यारे बच्चों जल्दी से बता दीजिएगा एक्वे पंचर क्या होती है? पंचर क्या टायर, ट्यूब टायर की सफाई। तो सर ये क्या होता है? एक उपज संवर्धन है सर आपकी। आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, छोटा करने की कोशिश करते हैं इसको, हो गया सर क्या है। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं किए तो आप लोगों ने। कुछ वायरस में आरएनए होती है परंतु डीएनए नहीं, इससे पता चलता है क्यों कुछ वायरस में आरएनए होता है लेकिन डीएनए नहीं होता। कारण क्या है? वायरस से प्रतिकृत नहीं होती, इन वायरस की वंशागत जानकारी नहीं है। आरएनए अनुवांशिक जानकारी को वायरसों से संबंधित कर सकती है या न्यूक्लिक अम्ल को क्रिस्टलीकृत किया जा सकता है। सर आंसर क्या जाएगा इकतीसवें क्वेश्चन का? कुछ वायरसों में आरएनए होते हैं परंतु डीएनए नहीं होता। इसके पीछे क्या होता है कि उनके पीछे एक ही रीजन होता है कि उन वायरसों में कोई वंशागत जानकारी प्राप्त नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वायु गुहियों की उपस्थिति किसका अनुकूल है? सर वायु गुहियों की उपस्थिति किसका अनुकूल है? मरुपादप का, वृक्ष का, जलपादप का या स्मोदभिद जिसको हम क्या बोलते हैं मेसोफाइट। जल्दी से आंसर दे दीजिएगा बत्तीसवें क्वेश्चन का कि वायु गुहियों का उपस्थिति किसका अनुकूल है। सर जल्दी से बता दीजिएगा। तो वायु गुहियों की उपस्थिति किसका अनुकूल है? बत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा प्यारे बच्चों। तो सर किसका है? सर आपके जल पादप का।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अमीबा बत्ता से क्या रोग होता है? अमीबा बत्ता से कौन सा रोग होता है? आमतीसार या जवर या सख्त जवर या सीरो वेदना और सर्दी। तो अमीबत्ता से कौन सा रोग होता है? तैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो सर अमीबत्ता से जो रोग होता है उसको हम क्या बोलते हैं? आमतीसार। कौन सा होता है सर आपके? आमतीसार। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, पारिस्थितिक तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण किसके द्वारा होता है? भाई पारिस्थितिक तंत्र में नाइट्रोजन का जो परिसंचरण होता है वो कौन करता है? केंचुआ करता है, जीवाणु करता है, फंजाई करती है, प्रोटोजोआ। जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, पारिस्थितिक तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण कौन करता है? Circulation of nitrogen in environment या फिर इकोसिस्टम जो इकोलॉजी होते हैं उससे सर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर दे दीजिएगा। थर्टी फोर का आंसर क्या जाएगा सर? जल्दी से बता दो सर, थर्टी फोर का आंसर क्या जाएगा सर? आप लोगों को करवा रखा है सर क्या बैक्टीरिया, जो फर्स्ट क्विज हुई थी ईवीएस क्विज में मैंने बताया था सर आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या है सर? थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन, वायु शीतन किसके लिए अधिक उपयुक्त है? वायु शीतन किसके लिए अधिक उपयुक्त है? गर्म और आर्द्र जलवायु के लिए, गर्म और शुष्क जलवायु के लिए, शीत और आर्द्र जलवायु के लिए, शीत और शुष्क जलवायु के लिए। तो वायु शीतन किसके लिए अधिक उपयुक्त है प्यारे बच्चों? जल्दी से आंसर दे दीजिएगा। पैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर आपके, किसके लिए उपयुक्त है सर? गर्म और शुष्क जलवायु के लिए वायु शीतन क्या होती है सर? अत्यधिक उपयुक्त होती है। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, थर्टी सिक्स नंबर के क्वेश्चन की ओर। क्या है सर? अम्लीय स्रवण किसकी विशिष्टता है? अम्लीय स्रवण किसकी विशेषता होती है प्यारे बच्चों? मुख गुहिका की, जठर की, या फिर क्षुधांतर, जिसको हम, ये किसका भाग होता है सर आपके? ये भी सर आपके आमाशय का भाग होता है, या फिर बृहदांतर। जल्दी से बता दीजिएगा सर आपके, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि सर जो अम्ल है, जो एच सी एल निकलता है वो कहाँ से निकलता है? जठर, जिसको हम क्या बोलते हैं? गैस्ट्रिक ग्लैंड, जिसको हम क्या बोलते हैं? गैस्ट्रिक ग्लैंड से सर क्या निकलता है? एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा भाग डार्विन के विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? यहाँ पर कौन सा भाग है जो डार्विन के विकास से संबंधित नहीं करता, कोरिलेटेड नहीं करता डार्विन थ्योरी से? प्राकृतिक वर्ण, जीवन संघर्ष, योग्यतम की उत्तरजीविका या उपार्जित लक्षणों की वंशागति। प्यारे बच्चों जल्दी से बता दीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा भाग डार्विन के विकास सिद्धांत से संबंधित नहीं है। सैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो चाहिए, अब भी चाहिए, जल्दी बताओ सर कौन सा आएगा सर। यहाँ पर उपार्जित लक्षणों की वंशागति जो होती है वो डार्विन के विकास से संबंधित सिद्धांत से संबंधित नहीं है सर। कहाँ क्या आंसर जाएगा? उपार्जित लक्षणों की वंशागति। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या है? कंप्यूटर का दिमाग क्या है? By brain of computer is known as the CPU, CD या फ्लॉपी डिस्क या मेगाबाइट। जल्दी से बता दीजिएगा कि सर कंप्यूटर का दिमाग कौन सा होता है। अरे बोलो रे बोलो, जल्दी बोलो, आंसर बोलो। अरे कंप्यूटर का दिमाग किसको कहते हो आपके? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू को, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है सर? मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? भाई सबसे अधिक मात्रा जो मछलियों के यकृत तेल में किसकी होती है? Vitamin A, vitamin C, vitamin D या फिर विटामिन ई। तो सर मछलियों की यकृत का जो तेल होता है, कॉल्ड ऑयल ऑफ फिश, उसमें सबसे ज़्यादा कौन सा विटामिन मिलता है? विटामिन डी मिलता है प्यारे बच्चों। कौन सा मिलता है? विटामिन डी मिलता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता है? यहाँ पर एनर्जी देने का कार्य किसका नहीं होता? वसा का नहीं होता, प्रोटीन का नहीं होता, विटामिन का नहीं होता, कार्बोहाइड्रेट का नहीं होता। अरे जल्दी से बता दो सर आंसर, शेयर कर दो वीडियो को अभी तक नहीं किया है तो, और अपना अपना व्हाट्सएप स्टेटस लगा लीजिए करो आप लोग, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक मिनट का भी टाइम नहीं लगता आप लोगों को। फालतू के गम भरे स्टेटस लगाने में बड़ा मज़ा आता है आपको, जो स्टडी से रिलेटेड वो नहीं लगाते। भाई कौन चला गया छोड़कर, और वो चला गया तो चला गया। सर जल्दी से बता दीजिएगा, फोर्टी नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर, आंसर नहीं आ रहा आप लोगों का तो बताओ सर जल्दी से। कौन नहीं देता भाई ऊर्जा, जल्दी से बोलो भाई। वसा नहीं देती, प्रोटीन नहीं देती, विटामिन नहीं देता या कार्बोहाइड्रेट नहीं देता। तो भाई आप लोगों को मैंने बहुत अच्छे से एक चीज़ करवा रखी है कि सर विटामिन की पहली डेफिनेशन करवाई थी कि ये एक कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिनसे हमें ऊर्जा या कैलोरी नहीं मिलती है, लेकिन ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। कौन सर आपके? विटामिन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या है? अपवहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? अपवहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? फेफड़े की, की हृदय की, यकृत की या गुर्दे की? जल्दी से बता दीजिएगा इकतालीसवें क्वेश्चन का आंसर। तो सर आपके जो गुर्दे होते हैं जिसको हम किडनी बोलते हैं, उसकी क्रिया को जो कंप्लीट करने के लिए अपवहन का प्रयोग लेते हो आप लोग। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक नहीं है? यहाँ पर उर्वरक कौन सा नहीं है? Ammonium sulphate, calcium sulphate, calcium ammonium nitrate या पोटेशियम नाइट्रेट। तो कौन सा उर्वरक नहीं है यहाँ पर? निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक नहीं है? Ammonium sulphate, calcium sulphate, calcium ammonium nitrate या पोटेशियम नाइट्रेट। बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दो। बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा प्यारे बच्चों? बी जाएगा। कैल्शियम सल्फेट है वो एक उर्वरक नहीं है सर आपके। बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? बी जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, स्लैग नाम किसे दिया जाता है? स्लैग नाम किसको दिया जाता है? गलित लोहा को, गलित सैंड को, गलित एलुमिना को, गलित कैल्शियम सिलिकेट को। तो सर स्लैग नाम किस चीज़ को देते हो? गलित लोहे को, गलित सैंड मिट्टी को, गलित एलुमिना को, गलित कैल्शियम सिलिकेट को। सर 43 नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो गलित कैल्शियम सिलिकेट जो होता है उसको हम क्या देते हैं सर? स्लैग नाम देते हैं। क्या देते हैं बेटा? स्लैग नाम देते हैं गलित कैल्शियम सिलिकेट को। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर 44 क्या है?
पीड़कनाशियों का प्रयोग किसे विनाश करने के लिए किया जाता है? तो पीड़कनाशियों का प्रयोग किसके विनाश के लिए करते हो आप लोग? सूक्ष्म जीव के लिए या मृदा में स्थित विषैले पदार्थ के लिए, विषैले पादप के लिए या कीट के लिए? तो सर पीड़कनाशियों का प्रयोग किसके विनाश के लिए आप लोग करते हो? फोर्टी फोर नंबर के क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। सूक्ष्म जीव के लिए, मृदा में स्थित विषैले पदार्थ के लिए, विषैले पादप के लिए या कीट के लिए आप पीड़कनाशियों का प्रयोग करते हो। चौवालीसवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर। तो क्या जाएगा सर आपके? कीट का विनाश करने के लिए आप लोग किसका प्रयोग लेते हो सर? पीड़कनाशियों का प्रयोग लेते हो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित कथन में से कौन सा ठीक नहीं है? रबड़ के वल्कनीकरण में से क्या परिमाण होता है? ठीक है, मतलब रबड़ का जब वल्कनीकरण हो जाता है तो क्या परिणाम आता है? मृदु और नमनीय, प्रबल और कठोर, रासायनिक प्रतिरोध, उच्च ताप, उच्च ताप, उच्चतर ताप को सहन कर पाने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो जल्दी से बता दीजिएगा। तो सर जब रबड़ के का हम वल्नी वल्कनीकरण करते हैं तो सर वो क्या हो जाता है? प्रबल हो जाता है। Vulcanization of rubber then it is hard, ठीक है। और सर क्या हो जाएगा? स्ट्रेस बढ़ जाएगी, उसको मतलब खींचोगे तो भी जल्दी से टूटेगा नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, जंगरोधी इस्पात का निर्माण इस्पात के मिश्र वातावरण किससे होता है सर आपके? जंगरोधी जो इस्पात होता है उसके निर्माण में किस इस्पात का मिश्र वातावरण होता है? जल्दी से बताइए। ताम्र और निकल का, ताम्र और क्रोमियम का, क्रोमियम और निकल का, मैग्नीज और ताम्र का। ताम्र बोले तो तांबा। जल्दी से बता दीजिए छियालीसवें क्वेश्चन का आंसर। तो सर जंगरोधी जो इस्पात होता है उसमें क्या क्या मिलाते हो आप लोग? ठीक है, इस्पात कॉलोनी में मिलता है तो क्रोमियम और निकल आप लोग याद रख लीजिएगा ट्रिक वाइज। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, निम्नलिखित कार्बन यौगिक में किसे आयरन यौगिक के उत्पादन दाग को निकाला जाता है? भाई निम्नलिखित कार्बन यौगिक में किसे आयरन यौगिक से उत्पादन दाग को निकाला जाता है? जल जिसे ऑक्जेलिक अम्ल को, बेंजाइक अम्ल को, थैलिक अम्ल को या सिनेमिक अम्ल को? जल्दी से बता दीजिएगा। सैंतालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा सर आपके? तो किस चीज़ को निकाला जाता है सर आपके? किससे निकालते हो आप लोग? ऑक्जेलिक अम्ल से। किससे प्यारे बच्चों? ऑक्जेलिक अम्ल से क्या निकालते हो आप लोग? अरे बोलो, अरे बोलो, उत्पादन दाग को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, निम्नलिखित में से किसका आस्कंदन कारक के रूप में मृदु पेय के निर्माण में प्रयुक्त किया जाता है? तो निम्नलिखित में से किसका आस्कंदन कारक के रूप में मृदु पेय के निर्माण में प्रयुक्त किया जाता है? फॉस्फोरिक अम्ल, फॉस्फोरिक, फॉस्फोरस अम्ल, सैलिसिलिक अम्ल या बोरिक अम्ल? अरे जल्दी से बताओ, फॉस्फोरिक अम्ल, फॉस्फोरिक, फॉस्फोरस अम्ल या सैलिसिलिक अम्ल या बोरिक अम्ल? तो 48 क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा सर आप लोग। तो 48 क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा प्यारे बच्चों? सी जाएगा। सैलिसिलिक अम्ल जो होता है उसका आसंदन कारक के रूप में मृदु पेय के निर्माण के लिए प्रयुक्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 49 क्या है सर आप लोगों के सामने? इस्पात या आयरन वस्तु में जिंक के पतली परत का लेपन का नाम क्या है? इस्पात या आयरन वस्तु में जिंक के पतली परत का लेपन का क्या नाम होता है? तप्त निमंजन, या कलई करना या यस्द लेपन या विद्युत लेपन। जल्दी से बता दीजिएगा, इस्पात या आयरन वस्तु में जिंक के पतली परत का लेपन का नाम क्या होता है सर? उनचासवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। तो क्या होता है सर आपके? विद्युत लेपन होता है। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आज का कंप्लीट करते हुए सर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस उच्चतम उष्मीय मान रखती है? कौन सी ऐसी गैस है जो उच्चतम उष्मीय मान रखती है? प्राकृतिक गैस, भाप, अंगार गैस, कोयला गैस या इंडेन गैस। तो कौन सी ऐसी गैस है जो उच्चतम उष्मीय मान रखती है? पचासवें क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा। आज के क्वेश्चन कंप्लीट करते हुए सर क्या है, भाप अंगार गैस होती है जो उच्चतम उष्मीय मान रखती है। और आज की प्यारी सी थॉट आपके अपने यूट्यूब चैनल Gs Planet से कि एक अजीब सी दौड़ है, एक अजीब सी दौड़ है ये ज़िंदगी, जीत जाओ तो कई अपने पीछे छूट जाते हैं और हार जाओ तो क्या भाई अपने ही पीछे छोड़ जाते हैं। आई बात समझ में? भाई ज़िंदगी एक ऐसी है कि जब आप लोग सक्सेस होते जा रहे हो, आज आप आगे की ओर मुंह कर रहे हो तो आपकी तरफ हज़ार लोग साथ खड़े हो जाएंगे, लेकिन अगर आप लूजर बन गए, आपने कुछ ज़िंदगी में नहीं जीता, तो आप लोगों को ताने मारने वाले लोग ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, कहते हैं ना कि चढ़ते जो उगता हुआ सूरज होता है, जब सूरज निकलता है तो उसको हर कोई व्यक्ति देखता है, लेकिन डूबते हुए सूरज की तरफ कोई नहीं देखता। तो आज आपको ऐसा आपका लेवल बनाना है कि लोग आपको याद करें। आई बात समझ में प्यारे बच्चों? तो आज के लिए इतना ही। जल्दी से आप के अपने यूट्यूब चैनल Gs Planet को सब्सक्राइब कर दो, टेस्ट सीरीज को फैला दो आग की तरह, लाइक कर दो। ठीक है, जय हिंद दोस्तों, शुभ रात्रि।